हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 79 के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड पिछले अनुच्छेद का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको भारतीय संविधान का पिछला अनुच्छेद मिल जाएगा। हम बात करते हैं भारतीय संविधान के इस अनुच्छेद के बारे में, यानी कि 79 के बारे में। ये कहता है संसद का गठन। संसद यदि देखें तो तीन चीजों से मिलकर के बनती है, एक है राज्यसभा, एक है लोकसभा और एक है भारत का राष्ट्रपति। भारत का राष्ट्रपति जो है सबसे प्रमुख व्यक्ति माना गया है, यानी कि भारत का प्रथम नागरिक माना गया है। तो भारत के राष्ट्रपति के निर्देशन में लोकसभा भी कार्य करेगी और राज्यसभा भी कार्य करेगी। लोकसभा में जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि होंगे, यानी कि जनता के द्वारा चुने हुए सांसद होंगे, एमपी होंगे। जबकि राज्यसभा में राज्यसभा में जो लोग होंगे, राज्यसभा के जो सांसद होंगे, राज्यसभा के जो एमपी होंगे, वह जनता के द्वारा चुने नहीं जाएंगे। फिर किसके द्वारा चुने जाएंगे भैया? जो विधानसभा के जो सदस्य हैं, यानी कि विधायक हैं, एमएलए हैं, तो जिस राज्य के एमएलए हैं उस राज्य में से वे व्यक्ति जो एमएलए हैं वो चुनेंगे उन व्यक्तियों को जो राज्यसभा के सांसद बनेंगे। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये कि राष्ट्रपति भी अपने हिसाब से 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है, 12 सदस्यों को ले सकता है। अब वो 12 सदस्य कौन-कौन से हो सकते हैं? वो 12 सदस्य जो है स्पेशल होना चाहिए, यानी कि वे विद्वान होना चाहिए। विद्वान होना चाहिए किस चीज में? या तो वो साहित्य के क्षेत्र में विद्वान हो, या वो विज्ञान के क्षेत्र में विद्वान हो, कला के क्षेत्र में विद्वान हो, या फिर वो समाज सेवा करते हों। तो ऐसे लोगों को राष्ट्रपति के द्वारा मनोनी-, मनोनीत किया जा सकता है 12 सदस्यों को, बाकी सदस्यों को चुना जाएगा। लोकसभा में जनता के द्वारा सदस्यों को चुना जाएगा। तो इस प्रकार से लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, इन तीनों से मिलकर के संसद बनेगी और संसद जो है पूरे राष्ट्र के प्रति उत्तरदायी होगी और संसद के द्वारा समस्त कार्य किए जाएंगे, संसद के द्वारा कानून बनाए जाएंगे, संसद के द्वारा ही प्रशासन किया जाएगा। कार्यपालिका की सारी शक्तियां संसद में विराजमान होंगी, यानी संसद जो है सब कुछ होगी। पहले के जमाने में क्या होता था, तो एक राजा हुआ करता था, राजा ने जो कुछ कह दिया वो ही सही है। राजा ने कह दिया कि भैया इस व्यक्ति ने अपराध किया है, इसको फांसी पे चढ़ा दो, तो कोई कानून व्यवस्था नहीं है, राजा ही कानून है, राजा ही न्यायाधीश है, राजा ने कह दिया वो सही।
लेकिन वर्तमान स्थिति में हमारे भारतीय संविधान में ऐसी व्यवस्था की गई है जिसमें संसद को सर्वोपरि रखा गया है। संसद ही सारे कार्य करेगी, यानी कि कानून बनाने का कार्य यदि कोई कर सकता है तो संसद के माध्यम से किया जा सकता है। राज्यसभा, लोकसभा और भारत के राष्ट्रपति के द्वारा ही मिलकर के कोई कानून बनाया जा सकता है। अकेले राष्ट्रपति के द्वारा कोई कानून नहीं बनाया जा सकता है। राष्ट्रपति ने कह दिया साहब इसको जो है चढ़ा दो फांसी पे, तो किसी को भी फांसी पे चढ़ा दो, ऐसा नहीं। उसके लिए न्यायपालिका की व्यवस्था अलग रखी गई है, यानी कि कार्यपालिका अलग है और न्यायपालिका अलग है। लेकिन कार्यपालिका का प्रमुख भी अपन कहें कि राष्ट्रपति होगा और न्यायपालिका का भी प्रमुख जो है राष्ट्रपति होगा। पूरी की पूरी संसद का प्रमुख भी राष्ट्रपति होगा। राष्ट्रपति तो सब कुछ ही है भैया, इसलिए राष्ट्रपति को जो है सर्वो सर्वोपरि माना गया है। लेकिन राष्ट्रपति यदि कह दे कि इसको फांसी पे चढ़ा दो तो ऐसा नहीं है, उसका निर्णय पूरा के पूरा न्यायपालिका के द्वारा किया जाएगा। न्यायपालिका के द्वारा ही न्याय के साथ सब कार्य किए जाएंगे। संसद का कार्य कानून बनाना होगा और न्यायपालिका का कार्य होगा कि कानून जो है, कानून के अनुसार लोगों को दंड देने का कार्य जो है न्यायपालिका का होगा। इसके अलावा में प्रशासन जो है उस, उससे संबंधित व्यवस्थाओं को संभालेगा। इस प्रकार से यदि देखें तो संसद जो है समस्त कार्यों का करता धरता रहेगी और समस्त कार्य संसद के निर्देशन में किए जाएंगे, राष्ट्रपति के निर्देशन में किए जाएंगे। लोकसभा और राज्यसभा भी जो है राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होगी। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन कर रहे हैं, अध्ययन किया है 79 यानी संसद के गठन के बारे में। संसद में जो है राष्ट्रपति, प्रधान मतलब राष्ट्रपति जो है वो, लोकसभा जो है वो और राज्यसभा जो है वो, ये तीनों से मिलकर के संसद बनेगी। राज्यसभा और लोकसभा के लोग मिलकर के मंत्रिपरिषद का निर्माण करेंगे। उनमें एक जो है बड़ा मंत्री होगा जिसको प्रधानमंत्री कहेंगे और वे सारे के सारे कार्य करते रहेंगे, मतलब मंत्रिपरिषद संपूर्ण कार्य को संभालेगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड अगला अनुच्छेद देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको अगला अनुच्छेद मिल जाएगा। भारतीय संविधान से रिलेटेड, सीआरपीसी और आईपीसी से रिलेटेड संपूर्ण वीडियो भी यहाँ से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।